प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का पंचांग 30 जनवरी 2020, दिन बृहस्पतिवार, शुक्ल पक्ष माघ मास संवत 2076, तिथि पंचमी, नक्षत्र उत्तरा भाद्रपद, राहु काल डेढ़ से तीन, दिशा शूल दक्षिण दिशा। आज बसंत पंचमी का पर्व पूरे देश में मनाया जा रहा है। कल भी बसंत पंचमी का पर्व मनाया गया। शास्त्रोक्त रीति से दोनों ही दिन ये पर्व माननीय है। आज बसंत पंचमी का जो पर्व है वो तकरीबन आप लोग प्रयास करें कि दिन में डेढ़ बजे तक मना लें। आज के दिन माँ भगवती माँ शारदा से आशीर्वाद लेने का दिन है, अपनी विद्या को बढ़ाने का दिन है और जितने भी हमारे संस्थान से जुड़े हुए श्रद्धालु साधक हैं सभी को हम शुभ शुभ आशीष देते हैं। सभी का कल्याण हो, सभी के घर में धन श्री वृद्धि हो, सभी का आयुष्य लंबा हो, सभी को जीवन में समस्त प्रकार के सुख और वैभव की प्राप्ति हो। और हे भगवती, जितने भी साधक हमसे जुड़े हुए हैं, हे भगवती सभी को आयुष्य प्रदान करें, सभी को वैभव प्रदान करें। ऐसी भगवती हम आपसे कामना करते हैं अपने सभी भक्तों के लिए, सभी साधकों के लिए आज के इस पावन दिवस पर। परम पूज्य गुरुदेव पंडित श्री राम शर्मा जी हम सबको आशीर्वाद दें, हमारे सभी भक्तों को आशीर्वाद दें, हमारे सभी जितने भी साधक गण हैं, साधक प्रवृत्ति के लोग इस चैनल को देखते हैं, सभी के ऊपर गुरुदेव माँ इंद्राक्षी माँ गायत्री की कृपा सभी को प्राप्त हो।
और दर्शकों, जैसे कि बसंत पंचमी का पर्व है, आज पीला तिल ज़रूर लगाएं अपने मस्तक पर, बच्चों के मस्तक पर, और साथ में दिन में चलते फिरते उठते बैठते ओम ऐं वान्यै स्वाहा, ओम ऐं वान्यै स्वाहा इस मंत्र का जप करते रहें। आज विश्व में नाना भांति के क्रियाकलाप किए जाते हैं। शुभ मुहूर्त की बात करें तो आज आपको कोई चीज़ खरीदनी है, आज के दिन बहुत अच्छा मुहूर्त है। ध्यान रखें, जब जब बसंत पंचमी हर वर्ष आती है तो बसंत पंचमी में किसी मुहूर्त देखने की आवश्यकता नहीं होती है। गाड़ी खरीदना चाहते हैं, खरीद सकते हैं। कोई भी चीज़ आज के दिन बहुत शुभ फल देती है। दूसरी बात, जो आज प्रथम बार जो बच्चे आज कलम उठाएंगे, जिनकी माताएं बच्चों को ऐसे अनार लिखना सिखाएंगी, गै से गणेश लिखना सिखाएंगी, तो आज के दिन विद्या आरंभ का भी बहुत श्रेष्ठ मुहूर्त है। जो आप मंत्र लेखन कर रहे हैं, आज के दिन मंत्र लिखने का भी बहुत श्रेष्ठ मुहूर्त है। ज़्यादा ना कुछ कहते हुए आज अपनी भक्ति को बढ़ाने का समय है। आज के दिन जितना आपसे हो सकता है अपने ज्ञान को बल दीजिए, ज्ञान को बढ़ाइए। माँ भगवती की साधना आज के दिन ज़्यादा से ज़्यादा करना। और जिनके घर में वाद्य यंत्र हैं, बांसुरी है, तबला है, उन सबकी धूप दीप करना, तिलक करना, और जो लोग संगीत में हैं या गायन के क्षेत्र में हैं, आज सरस्वती को जरूर कुछ सुनाना, जरूर गायन करना, वादन करना। आज के दिन घर में शुभ मंत्रों को लगाइए, चाहे टेप रिकॉर्ड से लगाएं, जैसे मर्जी लगाएं। आज के दिन गुरुओं गुरुओं की वाणी को सुनना शुभ है। आज के दिन किसी शुभ ग्रंथ को जरूर पढ़ें, बहुत शुभ है। तो आज विद्या का दिन है, ज्ञान का दिन है, इसलिए आज जितना हो सके अपने बच्चों से सबसे गायत्री मंत्र पढ़वाएं, माँ सरस्वती का जो दिव्य मंत्र हमने बीज मंत्र बताया, ओम एम वान्यै स्वाहा, इस मंत्र को जरूर पढ़वाएं, बहुत अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी। घर का कोई भी एक व्यक्ति या सभी लोग जैसे जैसे समय मिले, ओम एम वान्यै स्वाहा, ओम एम वान्यै स्वाहा, ओम एम वान्यै स्वाहा, इस मंत्र को 10-15 मिनट ज़रूर पढ़े या 5 माला पढ़ें। जल की कटोरी भर के रखें, बाद में फूंक मार के वो जल समस्त परिवार के लोगों को चरणामृत के रूप में पिलाया जाए। ज्ञान से बड़ी संसार में कोई दौलत नहीं मेरे दर्शकों। तो आज ये जरूर कीजिए। आज के दिन पीले पुष्प भगवती को जरूर चढ़ाएं, चाहे आपके घर में दुर्गा जी का स्वरूप है, चाहे लक्ष्मी जी का स्वरूप है, और सरस्वती माता को तो ज़रूर चढ़ाएं। आज के दिन पीला प्रसाद घर में बांटें, खिलाएं, बाहर भी लोगों को पीला प्रसाद बांट करके ज़रूर बांटें। चाहे मीठे पीले चावल बना लें, चाहे बेसन का हलवा हो या बेसन के लड्डू हो, कोई भी चीज़ आज पीत रंग चढ़ा दीजिए, बहुत अच्छा शुभ आपको आशीर्वाद मिलेगा भगवती से। और मंत्र फिर बता देता हूँ, आपने उस खास वीडियो में भी बताया था विशेषांक में, बसंत पंचमी विशेषांक में, ओम एम वान्यै स्वाहा। तो दर्शकों बस आज इतना भर कर लीजिएगा, आपको बहुत शुभ आशीष की प्राप्ति होगी। और आज के दिन किसी भी गरीब को, किसी भी ऐसे ज़रूरतमंद को पुस्तकें दिला दीजिए, कॉपी दिला दीजिए, या ऐसे किसी क्षेत्र में जाके उन बच्चों के लिए कॉपी किताबें बांट दीजिए। आइए दर्शकों, समय हो चला है भगवती की ध्यान साधना से जुड़ने का।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरात् स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी भापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमस्य पाददशकां सेवे महाकालिकां। यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्।
विद्युद्दामसमप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बनाएं, ध्यान करें माँ भगवती का। ओम बोलते हुए नेत्र खोल लें। दर्शकों, आज जैसा हमने संक्षिप्त सा बताया है आपको, इसे कर लें। और आज के दिन यदि आप किसी मंत्र की सिद्धि करना चाहते हैं तो जो भी मंत्र आपने पहले सिद्ध किया है उसकी, उसको पढ़ के उसकी माला करके एक या तीन माला उसका हवन भी कर सकते हैं। तो इससे मंत्र और चैतन्य हो जाता है और मंत्र सिद्ध हो जाता है। जो दैनिक रूप में आप प्रतिदिन पूजा करते हैं, आज उस प्रतिदिन की पूजा को और थोड़ा भाव से करें ताकि वो मंत्र आपके शुद्ध हो जाएं और चैतन्य हो जाएं, उनमें जान आ जाए, प्राण आ जाए। समझे आप? और मंत्र लेखन जो हमारे दर्शक कर रहे हैं, साधक कर रहे हैं, वो मंत्र लेखन करते जाएं और फिर 4 फरवरी के बाद हमारे पास भेजें। एड्रेस हम कोशिश करेंगे आपको कल के एपिसोड में दे देंगे, परसों दे देंगे। और अब फरवरी महीने की राशियों के क्या उपाय हैं वो आपको शीघ्र मिल जाएंगे। वो फरवरी महीने के राशि के उपाय आप लोग ज़रूर कीजिएगा। यदि आप हमसे व्यक्तिगत तौर पर मिलना चाहते हैं या कहीं आप दूर दराज रहते हैं, उसके लिए आप हमारे संस्थान से कॉल अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं। आगे आने वाले दिनों में बहुत शुभ चीज़ें आ रही हैं और आपको हमें मिलके बहुत कुछ अभी करना है और आप बस थोड़ा सा हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहें, आपसे हम बहुत कुछ करा लेंगे। इन शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। माँ सरस्वती की सभी के ऊपर कृपा रहे, सभी के बच्चों की मेधा बुद्धि का विकास हो।
और सभी के घर में माँ लक्ष्मी विराजें, माँ सरस्वती विराजें, भगवान श्री गणपति सभी के विघ्नों को दूर करें। जय माँ शारदा।
ये अनुभव मैं अपनी पत्नी के बारे में शेयर करना चाहता हूँ आप लोगों से। मतलब उनकी जॉब चली गई थी किसी रीज़न के कारण, मतलब कुछ प्रॉब्लम आ गई थी। तो इन्होंने कुछ मंत्र जप करने के तरीके बताए थे कि मंत्र जप करना है और इस तरह करना है। उससे बड़ा ही चमत्कार हुआ और एक बहु काफ़ी अच्छी बहुराष्ट्रीय कंपनी में उनकी जॉब लग गई। तो ये मतलब एक मंत्र ही ऐसी साधना है जिसमें आप डायरेक्ट भगवान से जुड़ते हो और भगवान से आपकी कम्युनिकेशन होती है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।